तो फाइनली आदीपुरिश्टा ट्रेलर रिलीज हो चुका है और उसके बहुत सारे पोस्टर भी रिलीज हो चुके हैं पास्ट में भी हो रहे हैं राइट मुझे लगा कि मुझे अपने स्टाइल में भी पोस्टर बनाना चाहिए तो चलो फिर चलते हैं पोटोशोप में और देखते हैं कि मैंने किस तरीक से आदीपुरिश का पोस्टर डिजाइन किया है ओके तो मैंने 3x4H2 का रेशो का हमारा कैन्वस लिया है और यह मैंने एक थंबनेल T-Series के चैनल से लिया था इसका क्रॉप मैंने कर लिया है हमारे करेक्टर का तो कुछ इस तरी किसा हमारी PNG निकल किया है यहां पर मैंने इदर arrow लगाया है अगर मैं डिजेबल करके दिखाऊं तो यह screenshot है हमारे ट्रेलर का तो इसी के arrow को मैंने ऐसे align किया है क्योंकि इदर light cut हो रही थी ना हमारे coaster में इदर तो इदर जंक से नहीं दिख रहा था तो इसले मैंने इदर ऐसे arrow लगाया जो कि अच्छा तो इसको ठीक करने के लिए सबसे पहले तो हम जाएंगे vibrance पे और clipping mask करके vibrance में बिल्कुल zero कर दूँगा minus 100 एंड इस प्यूपर layer mask के black color फिल करके and white color फिल करूँगा यह जो हमारी धोती है सिर्फ धोती को white करना है लाइक उस क्यूपर हमें इतना ज्यादा orange color नहीं आप देख सकते हो vibrance minus 100 पे and दुबारा इस क्यूपर vibrance लेंगे and clipping mask लगाएंगे and इसको मैं थोड़ा सा और कम करूँआ पूरे overall overall क्यूपर कुछ इतना इतना ठीक है इसके बाद हम जाएंगे levels क्यूपर इसको भी clipping mask and इसको मैं कर दूना थोड़ा सा dark कुछ इतना okay तो यह कुछ इस तरीके से दिखेगा before and after okay यह दोती वाला white color करना थोड़ा दूरी था क्यूंकि हम इस तरीके से बनाएंगे तो इसमें light हमें इतनी नहीं चाहिए कि इतनी दोते पर थी इसलिए and यह जो PNG की mistakes है इसको ignore करना क्यूंकि यह नहीं दिखेगा okay so मैंने इधर क्या किया है कि सारे के सारे हमारे जो screen shots मैंने लिये थे अलग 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 तरीके screen shot लिया हैं देखते हैं कि कौन सा हमारा work करेगा हमारे poster में but इधर right में बहुत सा screen shots मैंने already ले रखे हैं and इधर smokes मैंने कुछ इस त keeping mask करूंगे इसको थोड़ा से dark करूंगे right कुछ इस तरीके से okay and same हम करेंगे हमारे जो background में smoke डाली है उसके साथ भी तो इसको control जैसे copy duplicate and then इसके उपर भी levels कम करेंगे और इसके उपर new layer लेके orange color यहीं से pick करके and हमारा जो brush tool है इसको कुछ इस तरीके से shrink करके यह stretch करके आप बोलते हैं तो कुछ इस तरीके से मैं करूंगा था कि यह lighting जो हमारा effect है वो आए तो clouds के उपर मैं वैसे कर देता हूं okay तो same new layer लेके थोड़ा सा dark orange color pick करके इसको कर दूंगा screen and brush size थोड़ा सा small करके इसके उपर दुबारा एक बार कर दूंगा okay तो यह कुछ इस तरीके का देखे हो again new layer and same हमारा brush brush का जो color था वो and यहां पे again brush को थोड़ा सा stretch करेंगे जो पहले वाला हमारा था add कुछ इस तरीके से रहेंगे ताकि जो हमारी light है वो हमारी clouds के उपर पर रही है कुछ इस तरीके से इसको कर देंगे linear dodge and opacity की कम कुछ इतनी okay तो इतना हो चुक है इसके बाद मैंने इधर यह pixel से background लिया था but यह background इतना यूज नहीं करूँगा इसको मैं दिखाता हूँ आपको but मैं पहले इस पर बनाने वाला था बट फिर यह जंगल वाला जादा बेटर नहीं लग रहा राइट तो इसको हम चेंज करेंगे and again यहां पर brush लूँगा हमारे character के background menu लेह लेकर कुछ इस तरीके से fill करूँगा ताकि पीछे हमारा glow क्योंकि आदिबुष के mostly poster पे बहुत ज़्यादा glow है तो वैसे हम glow डालने वाले हैं इस ऐसे linear dodge करके इसको मैं कर दोगा duplicate तो यह कुछ इस तरीके से दिखेंगा same इसके उपर भी हम color dodge से inner glow देंगे जो हमारा orange color है same and इसके opacity full size थोड़ो सा कम करेक्टर की layer के उपर कर रहे हैं बाद में हम change करेंगे इसको okay outer glow है outer glow देंगे linear dodge and same color और ज्यादा size okay तो यह कुछ इस तरीके से देखेंगा with background जो हमने linear dodge का बनाया था वैसे रखेंगे और इसके opacity थोड़ी से मैं कम कर देता हूं layer की कुछ इस तरीके से okay इसके उपर एक new layer लेंगे वो new layer से selection लेंगे हमारे character की and इसको कर देंगे fill white color या कोई भी color and same जो हमारी blending settings थी उसको copy करेंगे and इसके उपर paste कर देंगे okay add इसको कर देंगे fill ko zero and same हमारी layer को कर देंगे group में group में करने के बाद इसको करेंगे layer mask and नीचे से थोड़ा से इसको कर देंगे delete थोड़ सा जूम करके क्योंकि हमें यह जो नीचे से इनर glow आ रहा है वो हमें नीचे है तो इसको हम black color से कर देंगे delete okay अगर आप इदर ध्यान से देखो तो जो inner glow था हमारा वह हमारे जो हमारा हमारा तीर कमान है उसके left side पर बहुत अच्छे से वह effect बना है right red color का थोड़ा darkish fire type का effect बना है तो same हम effect करेंगे पूरे right side के तीर कमान के उपर भी तो उसके लिए new layer लेंगे and वही हमारा जो color है उसको इस तरह के से fill करेंगे color dodge के साथ तो मैं इसको कर देता हूँ पहले color dodge all right ऐसे और इसको सब पूरे पर फिल कर देता है and इसी layer को हम करेंगे duplicate control J से and हमारे character के selection लेके layer mask करेंगे and इसको कर देंगे smart object में and इसको कर देंगे linear dodge and Gaussian blur देंगे कुछ इस तरह के से ज्यादा नहीं बस 789.5 बहुत है and इसको कर देंगे linear dodge and इसको opacity कर देंगे थोड़ी सी कम कुछ इस तरह किसे तो यह कुछ इस तरह किसे effect और glow type का जो कि अच्छा है and again जैसे मैंने बोला कि मुझे background उच्छा नहीं लग रहा था तो मैं और background यहां पर चूज कर रहा हूं but then again यह इतना अच्छा नहीं है but मैं देख रहा था कि कौन सा background लगेगा इसमें perfect पैठेगा okay तो मैंने इधर क्या गिया अधिपुरिश्टा जो हमारा text था वह मैंने दूसरे उनके poster से extract कर लिया PNG and यह मैंने background at the end final किया यह मुझे थोड़ा better लगा क्योंकि हमारा थोड़ा यूद भूमी रन भूमी टाइप का हमारा poster का theme है okay so finally मैंने यह background select किया है जिसमें हमारे तीनो characters है and hanuman जी भी है तो इसको मैं थोड़ा resize कर लेता हूं और कुछ इस तरही के से रख देता हूं जाए जो कि थोड़ा अच्छा लगे overlay मैंने कर दिया है right and opacity कर देता हूं थोड़ी C तो ऐसे थोड़ा ज्यादा अच्छा लग रहा है extra text होता है वो sublink दिया है जो उनके original poster में भी था तो यह कुछ इस तरह दिख रहा है and यह जो हमारा screenshot इसको method or scale कर रहा हूं क्योंकि हमारे text के साथ overlap हो रहा था something like this ctrl shift all t and इसको मैं कर दूँँ smart object obviously save कर लो camera filter पेचानी से पहले okay तो यहां पर मैं already मेरे saved presets रहते हैं तो यह मैं saum वाला preset करने वाला हूं जो कि इसका अच्छा से बैठ रहा है इसको थोड़ा सा चेंज करूंगा तो इसको थोड़ा सा चेंज भी कर लेते हैं सबसे पहले जाएंगे हमारे effect पे and यहां पे थोड़ा grain डालेंगे थोड़ा zoom करके मैं देख लेता हूं green ज्यादा भी ना हो कुछ इस तरीके से सही लग रहा है and यहां पे detailing में जाके इसको थोड़ा सा कर देंगे sharp कुछ इस तरीके से and noise reduction भी and color noise reduction तो यह कुछ इस तरीके से देगा इसमें मैंने इसके बाद थोड़ा पोस्टर कुछ इस तरीके से देख रहा है so after millions of changes and stuff हमारा पोस्टर कुछ इस तरीके का देख रहा है आप लोग बताना की किस तरीका हमारा पोस्टर है and comment section में बताना की मुझे क्या changes करने चाहिए थे या क्या चीज़ अच्छी लगी compared to the original poster और अगर अगर आप चाहते हो कि मैं किसी और मुवी का poster पोस्टर पी रिकेड़ करो तो comment section में बताना बाकी till then thank you bye bye